India लैंड है diverse culture, great empires and different civilizations का। मौर्यास, मुगल्स एंड गुप्तास के बारे में तो हम सभी जानते हैं, बट इनके अलावा भी कई और ग्लोरियस एम्पायर्स हैं जिनके बारे में हमें जानना चाहिए। जैसे कि बात करें नाइन्थ सेंचुरी की, जब ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल चल रहा था पालास, प्रतिहारास एंड राष्ट्रकूटास के बीच। इसी बीच शुरुआत हो रही थी one of the greatest empires की, the Cholas. So hey everyone, welcome to Finology Legal. मैं हूं हिमांशी और आज हम देखने जा रहे हैं इसी एम्पायर की जर्नी के बारे में, from being just Cholas to the imperial Cholas. ये हिस्टोरिकली इतने पुराने थे कि इनका रेफरेंस रामायण में भी पाया गया। ये one of the longest serving dynasties थी जिनका अर्लीस्ट डेटाबल रेफरेंस हमें अशोकन इंस्क्रिप्शन से मिलता है। वहीं संगम एज और उनके literature की बात करें तो तीन इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज थी, चेरा, चोला एंड पांड्यास। इन्हीं cholas की हम बात कर रहे हैं जिनका ओरिजिन हुआ कावेरी डेल्टा के अराउंड, जिसके सबसे पावरफुल rulers रहे father son duo Raja Raja one and Rajendra Chola one, जिन्होंने इस एम्पायर को बियॉन्ड द सी एक्सपैंड किया। Imperial Chola dynasty के founder विजयला को माना जाता है, जो पल्लवास के फिड्यूटरी थे। पर ये थे कौन? इस रीजन में इनके पहले पांड्यास और पल्लवास के बीच कॉन्फ्लिक्ट थी South India में सुप्रीमेसी के लिए। इसी कॉन्फ्लिक्ट और इनके वीकनेस का एडवांटेज लेते हुए विजयला ने पांड्यास को हराया और थांजावुर को अपनी कैपिटल बनाई। आगे चल के आदित्य वन ने एम्पायर को स्ट्रेंथन किया, पल्लवास को हराया और चोला के एम्पायर को आगे बढ़ाया। वहीं Raja Raja Chola एंड Rajendra Chola ने इस स्मॉल स्टेट को एम्पायर का रूप दिया। कावेरी डेल्टा के बियॉन्ड इसे एक्सपैंड किया, जैसे साउथ ईस्ट एशिया में श्री विजया एम्पायर, श्रीलंका, मालदीव्स, लक्षद्वीप और मलाया पेनिनसुला तक। ट्रेड रिलेशंस भी एस्टैब्लिश किए China, Malaysia, Cambodia and Indonesia तक। ये सेलिब्रेटेड डायनेस्टी अब एक्सटेंड हो चुकी थी इतने बड़े एरिया में। chola empire के फॉरेन एक्सपेंशन का क्रेडिट दिया जाता है इनकी स्ट्रॉन्गेस्ट नेवल फोर्स को, जिसके करीब सत्तर रेजिमेंट्स थे, जिसे आज ट्रिब्यूट देते हुए इंडियन नेवल एकेडमी इनके नाम पर की गई है। Rajendra Chola वन का सबसे बड़ा अचीवमेंट था एम्पायर को बियॉन्ड गंगा एक्सपैंड करना, जिसकी वजह से इन्हें टाइटल दिया गया गंगाई कोंड चोलम का, वो जिन्होंने गंगा को कॉन्कर किया। इसके बाद इन्होंने एक नई कैपिटल एस्टैब्लिश की, गंगाई कोंड चोलपुरम, जो आज के तमिलनाडु में है, जो आने वाले ढाई सौ सालों तक cholas की कैपिटल रही। इनका एम्पायर सिर्फ टेरिटरी एक्सपेंशन के लिए ही नहीं जाना गया, बल्कि इनके रूल को the civilization of golden age भी कहा जाता है, क्योंकि इस दौर ने विटनेस किया onset of a new culture and art, Dravidian architecture, Tamil literature, sculpture and bronze work में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के साथ एग्रीकल्चर भी एक्सपैंड हुआ, कैनाल्स बनाए गए और वाटर टैंक्स भी। चोला rulers आर्डेंट शैवाइट थे, यानी शिव भक्त, जिन्होंने कई टेम्पल्स बनाए। तो आज के आईटी हब्स की तरह बैंगलोर की ही तरह टेम्पल टाउन्स बनाए गए as centres of economic activity. इस पीरियड ने देखा best examples of Dravidian style architecture, जिसमें गर्भगृह, विमान, शिखर और मंडप हुआ करते थे।
स्पेशली राज राजा वन के रीन के दौरान बनाए गए टेम्पल्स को ग्रेट लिविंग चोला टेम्पल्स कहा जाता है, जैसे बृहदेश्वरा टेम्पल, गंगईकोंड चोलपुरम का टेम्पल, ऐरावटेश्वर टेम्पल, जो आज यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का भी हिस्सा है। इस दौरान बनाए गए ब्रॉन्ज स्टैच्यूज ने लॉस्ट वैक टेक्निक का इस्तेमाल किया और कई ट्रेडिशनल आइकन्स भी बनाए गए, जिसमें one of the greatest examples है नटराज स्टैच्यू, जो शिवा के कॉस्मिक डांस को डिपिक्ट करता है। इसके अलावा अर्धनारेश्वर, भोग शक्ति और सुब्रमण्यम भी मास्टरपीसेस थे। ये यूं ही one of the greatest empires नहीं माना गया है। इनकी एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो ये काफी वेल ऑर्गेनाइज्ड एंड एफिशिएंट हुआ करता था। इसी वजह से इसे one of the earliest examples of democracy माना गया, क्योंकि आज की ही तरह तीन लेवल्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन हुआ करती थी, सेंट्रल, प्रोविंशियल एंड लोकल। दो किंग या एम्परर टॉप पर हुआ करते थे, पर इनकी अपनी एक वेल डेवलप्ड सेक्रेटेरिएट भी थी। ये सभी बातें हमें उत्तरामेरूर इंस्क्रिप्शन से पता चलती है। ये पाम लीव्स का इस्तेमाल करते थे रिकॉर्ड मैनेजमेंट के लिए, जैसे लैंड और इंटेलिजेंस रिपोर्ट। पूरे एम्पायर को नौ प्रोविंसेस यानी मंडलम्स में डिवाइड किया गया, जिसके हेड गवर्नर्स हुआ करते थे। इन प्रोविंसेस को डिस्ट्रिक्ट्स यानी नाडूज में फर्दर डिवाइड किया गया, जिसे गवर्न करती थी ऑटोनॉमस असेंबलीज। विलेजेस जो लोएस्ट यूनिट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन हुआ करते थे, इनकी अपनी ग्राम सभा भी हुआ करती थी, जो दो प्रकार की थी, उर और सभा। ये यूनिक एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम हमें गांधी जी के विलेज रिपब्लिक आइडियाज की याद दिलाता है और मॉडर्न एज पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की भी। तो ये थी कहानी chola empire की, जो सिंबलाइज करता है पीरियड ऑफ रैपिड एडवांसमेंट, जिससे हम पीछे मुड़ के काफी कुछ सीख सकते हैं। इसी सेशन की तरह अगर आप चाहते हैं कि Current Affairs रिलेटेड टॉपिक पर आपकी तैयारी अच्छी हो और आप आने वाले एग्जामिनेशंस पर अच्छा स्कोर कर सके, तो आप एनरोल कर सकते हैं हमारे इस कोर्स में, जिसके साथ आपको फ्री टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड की जाती है, which has more than 500 questions to test your knowledge better. So if you want to enroll, you can click on the link below. And now I shall see you in the next one.